नमस्कार दोस्तों, मैं Ankur Upadhyay स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। कल भारतीय बाजार कहां खुल सकते हैं, उसके बाद कैसा ट्रेड हो सकता है, कौन से स्टॉक्स हैं जो रडार पे रखने हैं, जिनके रिजल्ट्स आ चुके हैं और जो कल रिजल्ट्स पेश करेंगे, खबरों वाले स्टॉक्स, सारी डिटेल अगले पांच मिनट में आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। शुरुआत करना चाहूंगा पॉजिटिव ट्रिगर्स के साथ। तो ट्रिगर्स में सबसे पहले एफ I D I का डेटा है जो कि बहुत ही पॉजिटिव है, जहां पे आप क्लियरली देख सकते हैं एफ I I cash market में तो बहुत छोटे अमाउंट में खरीद कर गए हैं, लेकिन फ्यूचर्स में बहुत अच्छी खासी बाइंग हुई है। लगभग कैश मार्केट में 70 करोड़ की बाइंग है तो फ्यूचर्स में 7,815 करोड़ की बाइंग है, तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। D I I twenty four sixty three crore का खरीद कर गए हैं, तो ये सुपर पॉजिटिव हो गया, यानी कि एफ I D I दोनों लेकर गए हैं और F I I specially futures में अच्छी खासी बाइंग करके गए हैं, तो ये अपने आप में बहुत पॉजिटिव हो जाता है। नेक्स्ट ग्लोबल संकेत की बात की जाए तो अमेरिका से काफी पॉजिटिव संकेत आ रहे हैं, जहां पे मेटा आउट परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है, 20% तक भागा है अपने रिजल्ट्स के बाद, तो वहां से अच्छी खबर आ रही है। 260 points, in fact exactly 267 points Nasdaq index भागा है, जो कि 2% हो जाता है, ऑलमोस्ट पौने दो परसेंट। डाउ जोन्स 134 पॉइंट्स ऊपर था, तो एस एंड पी 500 में भी 1% की तेजी थी। हालांकि रसल 2000 आधे परसेंट नीचे बंद हुआ है और विक्स अमेरिका में घटता हुआ दिखा है, तो वॉलेटिलिटी फियर फैक्टर हल्का कम हो रहा है। बाकी एशिया पैसिफिक हो या सॉरी यूरोपियन मार्केट्स हो, संकेत ज्यादातर पॉजिटिव साइड पे ही आ रहे हैं। टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर सजेस्ट कर, सजेस्ट कर रहा है निफ्टी इक्कीस आठ सौ तिरपन पे बंद हुआ है, ये आपके लिए दोबारा 22,000 के ऊपर निकलना चाहिए और बाईस एक सौ पचास, बाईस दो सौ की तरफ बढ़ना चाहिए निफ्टी। नीचे में सपोर्ट लेवल आपके लिए जो करंटली प्लेस्ड है वो 21,700 पे है। जब तक उसके नीचे नहीं निकलता है तब तक मेरे को लगता है लॉन्ग साइड पे बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी बना के प्ले करना चाहिए। इक्कीस सात सौ यहां से डेढ़ सौ पॉइंट का एसएल होता है, जो कि 1% भी नहीं है, तो वो आपका स्टॉप लॉस है। टारगेट ऊपर में 22,000 एंड then बाईस एक सौ पचास और फिर पोजीशन ली देखेंगे कहां जाता है मार्केट। रिजल्ट स्पेसिफिक एक्शन भरपूर चल रहा है मार्केट में और वही होने वाला है कल भी आपके लिए। सबसे पहले सबसे बड़ा नाम है SBI, State Bank of India. ये स्टॉक अपने आप में फोकस में आ जाता है क्योंकि इसके नंबर आए हैं वीकेंड पे। नंबर से तो हालांकि कुछ खास संकेत नहीं आ पा रहे हैं, बट इतना जरूर है कि इस स्टॉक में बहुत से लोग अपनी पोजीशन बनाकर गए हैं, फ्रेश लॉन्ग्स लेकर गए होंगे, कुछ शॉर्ट भी कर कर गए होंगे। और बड़े नाम है मैथन अलॉयज का तो मैं आपके साथ अपडेट शेयर कर ही चुका हूं, जहां पे 50 करोड़ की बाइंग का फिगर सामने आया है। फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में मैथन अलॉयज ने ओपन मार्केट में खरीदा है। तो ये स्टॉक कल पूरे पीएसयू बैंकिंग को अपनी तरीके से ट्रीट करने की कोशिश करेगा और अपने तरफ ही ले जाने की कोशिश करेगा। मार्केट में भी काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एसबीआई का शेयर, क्योंकि अच्छा खासा वेटेज है इसका। तो ये एक तो सबसे बड़ा अलर्ट हो गया। देन आपके लिए Paytm, Paytm की बात की जाए दो दिन 20-20% का सर्किट लगाने के बाद सर्किट फिल्टर इसका बदल चुका है, अभी 20% की जगह 10% है, यानी कि मैक्सिमम स्टॉक अगर ऊपर जा सकता है तो वो 10% है और नीचे जा सकता है तो वो भी 10% है।
तो ये आपके लिए एक सबसे बड़ी अपडेट थी Paytm की तरफ से, जहां पे सर्किट फिल्टर रिवाइज हुआ है। उसके बाद Paytm में ओपन मार्केट में ही फ्राइडे को जब 20% का लोअर सर्किट था तो मॉर्गन स्टेनली ने 0.8% का स्टेक ओपन मार्केट में खरीदा है। ये तो हो गई पॉजिटिव साइड पे Paytm. वहीं नेगेटिव साइड पे देखा जाए तो मार्केट का एक एक बड़ा व्यक्ति जो मीडिया चैनल कवर कर रहे हैं, जो ब्रोकरिंग हाउसेज में बैठे हैं, जो रिपोर्ट्स निकालते हैं, सब Paytm को लेकर सुपर नेगेटिव हैं। कह रहे हैं इनका तो धंधा ही खत्म हो गया। और एक्चुअली में ये जो मार पड़ी है धंधे पे पड़ी है, ऐसा तो है नहीं कुछ ऐसा हुआ जो सॉल्व होगा, वो धंधे पे मार पड़ी है। नए कस्टमर एडिशन नहीं कर पाएंगे वो, तो यूपीआई यूपीआई करते रहेंगे। अब एडवर्टीजमेंट चला चला के उन्होंने स्केल तो बहुत बड़ा बना लिया, लेकिन पैसा बना ही नहीं पा रहे हैं। तो अब क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या सस्टेन करेगा नहीं करेगा, देखने वाली बात है। बट हाँ, इन सब में एक चीज जरूर हुई, वो ये कि वॉरेन बफे जी ने एक बार फिर अपनी समझदारी का प्रूफ जनता के सामने रखा, जहां वो 900 रुपए के भाव पर 600 करोड़ रुपए का घाटा लेकर Paytm से भाग गए कि हमें घाटा सही है लेकिन हमें एग्जिट दे दो बस। आज की सेशन में आप देख सकते हो Paytm 900 के सामने 450 पे आके खड़ा हो गया है। ये क्लियर दर्शाता है एक स्मार्ट इन्वेस्टर खराब कंपनी से लॉस में भी निकलता है। तो आप भी जहां पे चीजें गलत पड़ रही हैं उसको पकड़ के मत रखो। ये स्टॉक मार्केट है, जितना अपने आप को पानी की तरह इधर उधर बहने दोगे उतना अच्छा रहेगा। कुछ चीजों को आपको पकड़ के रखना होता है तो कुछ चीजों को आपको छोड़ना भी होता है। देखिए मार्केट है, हर तरीके की बातें बनती हैं, तो आपको खुद से पूछना है कि मैं फाइनेंशियल फंडामेंटल्स के बेसिस पे रुका हुआ हूं या फाइनेंशियल फंडामेंटल्स खराब हो गए हैं लॉस के चक्कर में रुका हुआ हूं। तो लॉस के चक्कर में नहीं रुकना है। शेयर में घाटा हो रहा है लेकिन फाइनेंशियल फंडामेंटल्स अच्छे हैं, प्रॉफिट आ रहा है कंपनी में, सब कुछ अच्छा है, बस शेयर नहीं चल रहा, तो आप रुक सकते हो। बाकी चारों तरफ से आपको जो चीज सुनाई दे रही है ना, उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट जरूर होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर HDFC bank का शेयर आप किसी से पूछोगे ना, वो खराब नहीं बोलेगा। शेयर पैसा नहीं बना रहा दो साल से, लेकिन खराब नहीं बोलेगा क्योंकि उसको दिख रहा है चीजें। तो वहां आप बेशक ऐसे केसेस में रुक जाओ, लेकिन Paytm को तो शुरू से ही खराब बोलते हैं, तो उससे थोड़ा सावधान रहना ही बेटर ऑप्शन है। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भी आपके लिए कल भरपूर होने वाला है। ये SBI तो एक छोटा नाम था, बाकी नामों में देखा जाए तो बहुत सारे नाम हैं जिनके रिजल्ट्स आए हैं और मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। मोर देन 20 शेयर्स ऐसे हैं जो कल अपने रिजल्ट्स पे रिएक्ट करेंगे। वहीं बात की जाए कल कौन-कौन सी कंपनीज के नंबर्स आने वाले हैं, तो उसमें भारती एयरटेल है जो सबसे बड़ा नाम दिख रहा है, Varun beverages limited, Ashok Leyland, Linde India, BSE, Kansai Nerolac, KPR Mills, Tata chemicals, Chola finance, Alembic pharma, GE T and D India, Suven pharma, Bharat sorry Bajaj electrical, Spark यानी Sun Pharma advance research, Triveni turbine, Maan infra, CCL product, TVS supply, responsive industries, Prince pipe, Avanti feeds, Vijaya diagnostics, VRL logistics, ask automotive, Paradeep phosphates, fusion micro finance, Orient cement, ये सारे नंबर्स हैं। और भी बहुत सारी कंपनीज हैं like Gulf Oil, E Mudra, Unichem Lab, Bajaj Consumer, Idea Forge, Kalyani Steel. और यहाँ पे मैं अगर नाम लूंगा तो जाने कितनी बड़ी वीडियो हो जाएगी, क्योंकि कम से कम कुछ नहीं कुछ नहीं तो 50 कंपनियां दिख रही हैं मेरे को जो अपने रिजल्ट्स कल के ट्रेडिंग सेशन में पेश करेंगी। ओपन मार्केट में ही डिस्कस करूंगा जो भी होगा। मार्केट में व्यू पॉजिटिव रखिए और गैप अप होने के बाद थोड़ा सा वेट कीजिए, यही मैं आपसे कहना चाहूंगा। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Good night guys.